AI यानी कि Artificial Intelligence, आजकल जो काम पिछले दौर में ह्यूमन इंटेलिजेंस के साथ किए जाते थे वो कंप्यूटर इंटेलिजेंस कर रही है और इसी को AI बोलते हैं, यानी कि Artificial Intelligence. ये नाम आपने बड़ी बार सुना होगा, लेकिन आज मैं आपको बताता हूँ कि AI होती क्या है और ये कैसे काम करती है। AI हमारी दुनिया ऑलरेडी चेंज कर रही है। अगर आप देखें वर्चुअल असिस्टेंट से लेके रिकमेंडेशन सिस्टम, जैसे कि नेटफ्लिक्स पे मूवीज़ आप देखते हैं, या industry का कोई भी आस्पेक्ट उठा के देख लें, जहाँ पे लोग कोई एक सिस्टम ऑटोमेट करते हैं कि वहाँ पे दुनिया की ज़रूरत ना पड़े, यानी कि लोगों के काम करने की या लेबर की ज़रूरत ना पड़े, ऑटोमेटिकली सारे काम होते जाएं, उसको AI बोला जाता है। और अगले दस सालों के अंदर AI सारी की सारी industry को चेंज करने वाली है, including the health care industry, including your business intelligence, including your businesses, small और large businesses, including your tasks जो आप परफॉर्म करते हैं डेली बेसिस पे और आपको सैलरीज मिलती हैं। तो हमें ये सारी की सारी चीज़ें अपनी आने वाली जनरेशन्स को क्यों सिखानी चाहिए और ख़ुद क्यों सीखनी चाहिए? To sustain our jobs. अगर हम AI नहीं सीखेंगे तो हमारी जॉब ज़रूर AI खा जाएगी, लेकिन अगर हम AI को सीख लेंगे तो हम अपनी जॉब को और भी अच्छे तरीके से मेंटेन भी कर सकते हैं और एक अच्छी जॉब के थ्रू ऊपर प्रमोशन पे भी जा सकते हैं। Let me explain this in a normal way. For example, recently ChatGPT announce हुआ। चैट जीपीटी के अनाउंस होते ही गूगल को लगी मिर्चें। गूगल ने बोला कि नहीं भाई, मैं तो पीछे रह जाऊंगा ऐसे। गूगल ने अनाउंस किया उनका बार्ड। बार्ड जो है वो भी एक AI चैटबॉट है, यानी कि आप कुछ लिखते हैं और आगे से आपको आंसर्स करता है। आप यकीन मानें कि बार्ड की इनाग्रेशन सेरेमनी थी यूरोप के अंदर, वहाँ पे उन्होंने इसे इनाग्रेट किया और बार्ड से जो सवाल पूछा गया वो उसने गलत जवाब दे दिया उसका। तो क्या हुआ, इसी एक न्यूज़ की बेस पे बार्ड्स को हंड्रेड बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का नुकसान हुआ। कुछ सूत्रों के अनुसार अगर मैं कहूँ तो ये बोला जाता है कि वन ट्वेंटी बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा का नुकसान हुआ। तो आप देखें कि AI की दुनिया के अंदर रेस इतनी बड़ी लगी हुई है कि बड़े बड़े giant companies like Facebook, Amazon, Google हो गई, आपकी माइक्रोसॉफ्ट हो गई, they are investing a lot of money in AI based algorithms. Algorithm क्या होता है? कोई भी फंक्शन जो आप परफॉर्म करते हैं वो अगर कंप्यूटर परफॉर्म करेगा तो उसे हम एल्गोरिथम कहेंगे। और आपको भी पता है कि कंप्यूटर थकता नहीं है, कंप्यूटर रोता नहीं है, कंप्यूटर में इमोशंस नहीं होते। एट द एंड कंप्यूटर क्या करता है, it can work twenty four hours a day, seven days a week and endlessly ये काम करता जाएगा। और आप खुद सोचें कि क्या एक इंसान उसके साथ चल सकता है? बिल्कुल नहीं चल सकता। लेकिन इंसान उस कंप्यूटर का कंट्रोलर ज़रूर हो सकता है, उस कंप्यूटर के एल्गोरिथम बनाने वाला ज़रूर हो सकता है, उस कंप्यूटर के एल्गोरिथम्स को समझने वाला ज़रूर हो सकता है, उस कंप्यूटर के एल्गोरिथम को सुपरवाइज करने वाला ज़रूर हो सकता है। तो AI हमारी दुनिया को चेंज कर रही है और हम लोग बहुत पीछे रह जाएंगे अगर AI को नहीं सीखते।
अब मैं आपको बताता हूँ क्या मसला है। दुनिया में AI तो AI तो AI तो बहुत हुई पड़ी है। ये मैंने जानबूझ के तीन दफ़ा बोला ताकि आपके माइंड में स्टक हो जाए कि शायद इसकी वीडियो यहाँ पे स्टक हुई, ऐसा नहीं है। AI की दुनिया के अंदर AI के एल्गोरिथम इतने ज़्यादा आ चुके हैं कि AI को समझने वाले और AI को यूटिलाइज करने वाले लोग कम हैं। तो now is the time, 2023 is the time if you want to learn and apply AI in your field, then you can sustain your jobs very well than other people. और अगर आपका ख्वाब है कि बड़ी कंपनीज यानी कि गूगल, अमेज़न, फेसबुक, टेस्ला, माइक्रोसॉफ्ट, इन कंपनीज में जाना है जहाँ पे ऑटोनॉमस ड्राइविंग से लेके आपके ऑटोमेटिक ईमेल्स का रिप्लाई, ऑटोमेटिक हर एक चीज़ हुई जा रही है AI एल्गोरिथम्स की बेस पे, तो आपको आज से ही AI सीखना स्टार्ट करनी पड़ेगी। अब आपको ये होगा कि यार AI सीखे कहाँ से, तो उसकी सिंपल सी मैं एग्जांपल देता हूँ आपको। आपको शायद ये लगता हो कि पाकिस्तान या इंडिया का जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, ऑब्वियसली पाकिस्तान की मैं बात करूँगा बेसिकली, तो वहाँ का एजुकेशन सिस्टम जो है वो AI से बहुत दूर है इस वक्त। हमें अभी भी नाइन्थ क्लास के कंप्यूटर में ये पढ़ाया जाता है कि ये माउस है, ये कीबोर्ड है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है, ये फ़लाँ है। सो जस्ट इमेजिन कि दुनिया हमसे कितनी आगे पहुँच गई है। हमें आज और अभी ही ऑनलाइन कोर्सेज़ की तरफ जाना पड़ेगा। हमें कोर्सेरा, हमें गूगल, फेसबुक और अमेज़ोन के जितने कोर्सेज़ हैं AI से रिलेटेड उनको सीखना पड़ेगा। ऑब्वियसली वो इंग्लिश के अंदर है, अगर आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है या आप इंग्लिश सुन के बोर हो जाते हैं तो मैं यहाँ पे मौजूद हूँ जनाब। तो फैसलाबाद से मेरा बैकग्राउंड है और बड़े ही देसी तड़के वाली एग्जांपल के साथ मैं पिछले दो साल से पढ़ा रहा हूँ। And if you want to learn AI with me तो मैं एक नया कोर्स लेके आ रहा हूँ जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन में दे दिया है। आप उस लिंक पे जाके क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म गूगल का ओपन होगा, वहाँ पे रजिस्टर करवाएं। तो हम 40 दिन में यानी कि यकम अगस्त 2023 से लेके नाइन्थ सितंबर 2023 तक आपको AI की बिगिनर से इंटरमीडिएट से एडवांस लेवल की ट्रेनिंग देने वाले हैं। और ये 40 दिन बहुत ज़बरदस्त होने वाले हैं और इसी वजह से मैंने इसका नाम रखा है AI ka Chilla with python with Baba Ammar. I know दो दफ़ा विद आ गया, लेकिन AI ka Chilla with python अगर रखेंगे so it would be great. अपना ख्याल रखें, आज ही रजिस्टर करवाएं, अपने बच्चों को भी रजिस्टर करवाएं इस कोर्स के अंदर। और एक छोटी सी प्री रिक्विजिट की वीडियो है जो मैंने google form में दे दी हुई है, उसके ऊपर क्लिक करके वो भी देख लें ताकि हम सब मिल के पाकिस्तान की तरक्की में अपना जो किरदार है वो अदा अदा कर सकें। अदा या अदा अदा होता है, चलिए कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा अदा होता है या इदा होता है। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। इसीलिए मैं आपको कहता हूँ कि AI ज़रूर सीखें। और एट द एंड मुझे इजाज़त दें, मैं हूँ आप सबका doctor Mohammad Ammar Tufail from Germany, all the way from Germany. अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।